हर हर महादेव, आप सभी को श्रावण मास की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं योगाचार्य उज्जवल चमोली आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ अपने YouTube channel yognagri Rishikesh में। आई होप आप सब स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और निरंतर योग या योग से जुड़ी हुई क्रियाओं का लाभ इस चैनल के माध्यम से उठा रहे होंगे और लोगों तक भी इसकी जानकारी पहुँचाने में मदद कर रहे होंगे। तो जैसा कि मैं बहुत सारी चीज़ों को आपको डिफाइन कर चुका हूँ, बहुत सारे आसनों को आपको करके बता चुका हूँ, तो आज मैं एक ऐसा ही टॉपिक लेके आया हूँ। अक्सर आप लोग देखा करते हैं कि जो लोग तनाव में होते हैं उनकी रीढ़ की हड्डी झुकी हुई होती है, जबकि जो लोग तनाव में नहीं होते तो उनकी पीठ और रीढ़ की हड्डी एकदम सही रहती है और कॉन्फिडेंस से भरे हुए रहते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि रीढ़ की हड्डी शरीर की सबसे महत्वपूर्ण बोन में से एक है। इसके बावजूद भी हम इसके प्रति लापरवाह हमेशा रहते हैं। वैसे तो रीढ़ की हड्डी आपके शरीर को आकार और ब्रेन को मैसेज पहुंचाने में काम करती है। वैसे तो रीढ़ की हड्डी को मजबूत बनाने के लिए कई ऐसे योगासन हैं जो आप घर पे आसानी से कर सकते हैं। उनमें से एक सबसे जो महत्वपूर्ण आसन है जिसका नाम है मत्स्येंद्री आसन, जो आपकी कमज़ोर रीढ़ की हड्डी को सबसे ज़्यादा और सबसे जल्दी मजबूती प्रदान करता है। तो आज इस वीडियो में मैं उसको करके दिखाऊंगा आपको कैसे आपको करना है और कोशिश करनी है जितना आप लंबे समय तक तीन से पाँच मिनट दस मिनट आप इसमें होल्ड कर पाएंगे तो आपकी उतनी स्पाइन और जो आपकी रीढ़ की हड्डी है वो मजबूत होगी और आप स्वस्थ रहेंगे और आप सेहतमंद रहेंगे। तो आज इस वीडियो में मैं वो करके दिखाऊंगा, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहें और लोगों तक भी इस वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करें ताकि सब लोग स्वस्थ रहें। चलते हैं हमारे आसन की तरफ। सबसे पहले हर आसन को करने से पहले सबसे पहले आपको बेसिक पोस्चर करना है, अपने पैरों को मूवमेंट देना है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले पैरों को शेक कर लेंगे ताकि आपका ब्लड सर्कुलेशन एक्टिवेट हो जाए। उसके बाद हम एक पैर को दूसरे पैर की जांघ पे लगाएंगे, ठीक है, और एक पैर स्ट्रेट रहेगा, पंजे आपकी तरफ। और उसके बाद पुश करना है उसे एक बार नीचे की तरफ, ऊपर चेस्ट पे लगाना है नीज को, और नीचे की तरफ ज़मीन पे लगाना है। तो आठ से दस बार हम इसको करेंगे। उसके बाद होल्ड करेंगे थोड़ा सा दस से दस सेकेंड के लिए।
धीरे से वापस चेंज करेंगे, दूसरे पैर से भी कुछ इस प्रकार ऐसे ही करेंगे। शेक करेंगे, पहले पुश करेंगे नीचे की तरफ, अप करेंगे, उसके बाद धीरे से इसमें भी होल्ड कर लेंगे कुछ सेकंड के लिए। उसके बाद धीरे से वापस, उसके बाद फिर से शेक करेंगे पैरों को। थोड़ा सा हम बटरफ्लाई भी कर लेंगे ताकि हम उस आसन में लंबे समय तक बन पाएँ। ठीक है, उसके बाद कर लिया हमने बटरफ्लाई। स्टार्ट करेंगे, आठ से दस बार शेक करेंगे पहले। उसके बाद एक ही बारी में बॉडी को स्ट्रेस करेंगे, नीचे की तरफ पुश करेंगे और होल्ड करेंगे इसमें दस सेकंड के लिए। धीरे से वापस। उसके बाद आएंगे आएंगे मत्स्येंद्री आसन में। सबसे पहले दोनों पैरों को क्रॉस कर लेंगे। उसके बाद एक पैर की नीज़ को स्ट्रेट कर लेंगे और दूसरे पैर को मोड़ करके अपने हिप्स के पास तक लाएंगे। उसके बाद आपने अपोजिट हैंड से जो आगे एंगल है उसको ग्रिप करेंगे और पीछे दूसरे वाले हाथ को रख देंगे, कमर को सीधा करेंगे और पीछे की ओर देखेंगे। तो मैं आपको 20 सेकंड करके दिखा रहा हूँ इसमें स्टे करके। और बॉडी को जितना हो सकता है स्ट्रेट रखना है, स्पाइन को जितना है वो सीधी रखनी है अगले 20 सेकंड के लिए। धीरे से सबसे पहले हाथों को लाएंगे, उसके बाद उसके बाद दूसरे हाथ को भी खोलेंगे, उसके बाद पैरों को खोल करके शेक कर लेंगे। उसी प्रकार दूसरी तरफ से भी हमने करना है। कैसे करेंगे? सबसे पहले फिर से पैरों को क्रॉस करेंगे, उसके बाद ग्रिप करेंगे उसको और जो एड़ी है वो हिप्स के पास आ जाएगी और पीछे की तरफ देखना है। स्पाइन को जितना सीधा कर सकते हैं। अगले 20 सेकंड के लिए इसमें रुके रहना है। आप इसमें नॉर्मल ब्रीथ भी कर सकते हैं या ब्रीथ होल्ड भी कर सकते हैं, वो आपके खुद के ऊपर है, जितना आप कंफर्टेबल हैं। तो अगले 20 सेकंड तक इस आसन में बने रहेंगे। धीरे से वापस रिलैक्स। तो अगर आप इस आसन को नियमित पाँच से दस मिनट रोज़ाना करेंगे तो आप बहुत हद तक जो आपकी रीढ़ की हड्डी है वो भी मजबूत होगी, साथ ही साथ वो सीधी भी होगी और आप हल्का महसूस करेंगे। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आता है तो इस चैनल को लाइक करें और लोगों तक भी शेयर करें ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो। और आ, हमें कमेंट करके बताइए कि आपको आज का वीडियो कैसे लगा।